Hello viewers, today is my first lecture on YouTube channel और मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Mathematics Class 8 का और मैंने लिया है CBAC Board और मैं स्टार्ट कर रही हूँ चैटर फर्स से तो आप मेरे इस वीडियो को ध्यान से देखिए अगर आपको समझ में आ रहा है अच्छा लग रहा है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आने वाले लेक्चर का जो नौटिफिकेशन है वो आपको मिल सके और आप कोई भी लेक्चर मिस ना करें तो फर्स चैटर से हम स्टार्ट करेंगे स्क्वार एंड स्क्वार रूट इसका मतलब कि अगर M और N कोई नैचरल नमबर है आपको पता होगा कि नैचरल नमबर क्या होते है अगर आपको किसी भी वर्ट को लेके डाउट या कन्फ्यूजन है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते है अगर M और N नैचरल नमबर है इस तरह से कि M स्क्वार इक्वार इक्वार टू N बताब अगर N is the square of the number M अगर M कोई नैचरल नमबर है तो हम उसका square करेंगे तो M नमबर का square नमबर होगा तो हम और example के तरह through clear करेंगे यहाँ पर मैंने लिया है example 9 square is equal to 81 यहां M के place पर 9 है तो हम 9 का square करेंगे तो answer is 81 N यहाँ पर N 81 है तो 81 is the square number of 9 N is the square number of M then 81 is the square number of 9 और यहाँ पर आप देखिए कि same number से multiply हम करेंगे कोई सी भी number का हम square करेंगे तो same number से ही multiply होगा 9 into 9 तो this is the one pair of similar number तो 81 is the perfect square 81 पर पर्फेक्ट square है क्योंकि यह same number से multiply हो रहा है then 81 is the square of number 9 the square of an integer is also called a perfect square अगर हम कोई भी integer का square करेंगे किसी भी integer का किसी भी number का हम square करेंगे तो वो perfect square ही होगा क्योंकि हम same number से उसे multiply करेंगे और हम उसे perfect second power भी कह सकते हैं not all natural number are perfect square यहाँ पर आप ध्यान रिखिए कि सभी natural number perfect square नहीं होगे इसे हम example के through समझते हैं जैसे यहाँ पर आपने देखा कि हमने same number से multiply किया है तो 81 is the perfect square number 7 is not a perfect square number क्योंकि कोई भी number ऐसा नहीं है जोसे हम same number से multiply करने पर 7 हो आता हो तो 7 into 1 not equal number तो 7 is not a perfect square similarly 15 तो 15, 3 into 5 not equal number similar number नहीं है तो 15 is also not a perfect square जैसे 81 perfect square number है 7, 15 is not a perfect square number 3 is not perfect square number 17 is not a perfect square number 64 is perfect square number because 8 into 8, 8 is the 64 तो आपको ये क्या perfect square होगा और क्या नहीं होगा आपको ये clear हुआ होगा अगर कुछ doubt है तो आप मुसे पूछ सकते हैं और इसके बाद हम second property देखेंगे second है no square number ends in 2378 इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी square number कभी भी 2378 से end नहीं होगा कोई भी number जिसका unit place उसका जो first number है unit digit number अगर 2, 3, 7 या 8 है तो वो number कभी भी square number नहीं होगा इससे आगे हम example के through देखेंगे और perfect square number जो भी number perfect square होगा उसका end होगा 0, 1, 4, 5, 6 और 9 से जैसे 81 perfect square था इसका end हो रहा है इसका unit digit 1 है तो जिसका भी unit digit में 0, 1, 4, 5, 6 और 9 होगा वो perfect square होगा लेकिन ये जरूरी नहीं है कि ऐसा हमेशा ही हो लेकिन जिसके भी unit digit में 2, 3, 7, 8 होगा वो perfect square नहीं होगा बट all number ending with 0, 1, 4, 5, 6 और 9 जितने भी number है उनका end अगर सेम इनी number हो रहा है तो मैं necessarily not be perfect square जरूरी नहीं है कि वो perfect square ही हो क्योंकि इसमें जितने भी number इसे end होगा हो perfect square होगा पर ये जरूरी नहीं है कहीं कहीं ये property नहीं होगी जैसे कि 10, 21, 4 के लिए हमने लिए 34, 5 के लिए 45, 6 के लिए 56 और 79 एक्जाम्पल देखिए ये हमने लिए है यहाँ पर 45 तो 45, 3 x 3 x 5, this is the only one pair of same number यहाँ पर कोई भी pair नहीं बनाया है 5 के साथ तो 45 is not a perfect square number और इसकर आप सारे number के साथ check कर सकते हैं तो second property में जिसमें भी end 2, 3, 7, 8 से होगा वो कभी भी perfect square नहीं होगा और जिनका end 0, 1, 4, 5, 6, 9 से होगा वो perfect square होगा पर यह हमेशा जरूरी नहीं कैसा होगा कहीं कहीं किसी number के लिए रूल नहीं होगा अब हम property third दखेंगे if a number end in 1 or 9 अगर किसी भी number का end याने unit digit में 1 या 9 आता है its square would end in 1 तो जब भी हम उसका square करेंगे तो उसके end में याने unit digit आएगा वो 1 ही आएगा तो कोई भी number जिसका end में 1 या 9 आ रहा जिसका unit place 1 और 9 है तो उस number का square का end में सिर्फ 1 ही आएगा for example 21 square यहाँ पर हम unit place पर 1 है तो यहाँ पर हम 21 का square करेंगे तो जिसका square number आएगा 441 उसका unit digit भी 1 ही है एक नादर example 19 square यहाँ पर unit digit 9 है 1 और 9 यहाँ पर हमने 9 के लिए example लिया है यह unit place पर 9 है 19 का square is equal to 361 इसके भी end में 1 आया है तो कोई भी number जिसके end में 1 और 9 आ रहा है इसको square number के end में जो भी square number आगा उसके end में हमेशा 1 ही आएगा इसी तरह से the square of a number which ends in 2 और 8 जिसके भी हमने 1 और 9 का देखा अब हम 2 और 8 का देख रहे हैं कोई भी square number जिसके end में 2 और 8 आता है would end in 4 उसका जो square number आएगा उसका end में हमेशा unit digit 4 ही होगा एग्जामपल 18 square यहाँ पर unit place पर 8 है तो जब हम इसका square करेंगे तो square number 324 इसका unit place आया है would end in 4 तो कोई भी number जिसके unit place में 2 और 8 आता है तो उसका square number होगा उसका unit place हमेशा 4 ही होगा इसी तरह से मैंने 12 लिया है 2 के लिए example लिया है 12 square इसका भी unit digit 2 है तो इसका square number भी end में 4 आया 144 unit place is 4 next square of a number ending in अब यह 3 और 7 के लिए है 1 और 9 2 और 8 और 3 और 7 कोई भी unit digit कोई भी number हम लेंगे उसका square करेंगे लेकिन उसका अगर unit place पर 3 और 7 आता है तो उसका end होगा हमेशा 9 से ही होगा आप कोई भी number लेकर आप चेक कर सकते हैं similarly if 4 और 6 is the unit digit of a number उसी तरह से अगर कभी कोई भी number का हम square कर रहे हैं उसका unit digit में 4 या 6 आ रहा है then unit digit of its square would be 6 तो उसका जो square number होगा उसका जो unit digit होगा वो हमेशा 6 ही होगा example मैंने एक example लिया है 4 के लिए 24 square तो unit digit में 4 है इसका square करेंगे तो अंसर is 576 इसका unit place में end हुआ उसका 6 है यहां तक आपको clear हुआ होगा और आप कुछ भी doubt है तो आप comment box में पूछिए next if a number ends in 5 और 0 अगर किसी भी number का जो end है unit place में 5 और 0 हो रहा है तो its square would end in 5 और 0 respectively तो उसका अगर end में 5 है तो उसका square number के end में जो unit digit आएगा वो 5 और अगर किसी number का end 0 से हो रहा है तो जब उस number का हम square करेंगे तो उसका unit digit में हमेशा 0 ही आएगा property 4 देखेंगे अब हम the number of zeros at the end of a perfect square किसी भी perfect square के end में जो number of zeros उसमें numbers कितने आ रहे is always even तो अगर कोई भी perfect square number होगा उसका जो end में numbers आएगे number of zeros जितने भी आएगे वो हमेशा even number में ही होंगे जैसे कि 50 square is equal to 2500 and in double zero 50 into 50 तो यहाँ पर 2 times zero आया 2 is the even number तो 2500 is a perfect square number कोई भी perfect square number होगा अगर उसके end में आ रहा है even number में zeros आ रहे हैं तो वो number perfect square number ही होगा उसी तरह से 300 का square करेंगे 300 into 300 तो जो number इसमें आ रहा है 90,000 तो इसमें 1, 2, 3, 4, 4 zeros आये हैं और 4 is the even number so 90,000 is a perfect square number तो कोई भी number के end में अगर even number में zeros आ रहे हैं तो वो perfect square number होगा therefore इसका मतलब यह ही किसे a number ending in an odd number of zero अगर किसी भी number के end में odd number है जैसे 5 है 5 odd number है 7 odd number है 9 odd number है अगर odd number में zeros आ रहे हैं इस never a perfect square वो कभी भी वो number perfect square number नहीं होगा इसे हम example के through देखते हैं 1600 is not a perfect square 1600 कभी भी perfect square number नहीं होगा इसमें odd number में 0 है 3 zeros है 3 is the odd number because 40 into 40 1600 यहां पर one pair बने का इस्टीन थाउजंड के लिए हम multiply by 10 तो यहां पर 9 pair of 10 यहां पर 40 के लिए one pair बना है यहां पर 10 का सब कोई भी pair नहीं है तो यह perfect square number नहीं है यहां पर 40 का two times multiply हुआ है पर 10 का नहीं हुआ है तो यह odd number में है यह तो यह कभी भी perfect square number नहीं होगा अब हम प्रपर्टी नंबर 5 देखेंगे इफ और नंबर इस इवन या तो नंबर इवन हो या फिर नंबर कोई भी नंबर और नंबर या तो इवन नंबर है या फिर और नंबर है तो इसका is square number even तो उसका is square number भी home यह ओ भी even अगा अगर कोई number even है तो इसका square number भी even होगा अगर कोई number odd है तो इसका square number भी odd होगा 2 is even number A square is also 4 – 3 is odd number then it is square 9 is also odd number A square number leaves a remainder 0 or也可以 Rob है on division by 3 कोई भी number अगर perfect square number है तो उसका जो reminder है वो हमेशा 0 या 1 ही आएगा 3 से divide करने पर example देखते हैं 25 is a perfect number 5 into 5 25 तो 3 से divide करेंगे perfect square number को reminder इसका 1 आया इसी तरह से 144 is also perfect square number 12 into 12 144 144 perfect square number है इसको हम 3 से divide करेंगे तो reminder आया 0 इसी तरह से कोई भी number हम देखेंगे कोई भी number अब चेक करेंगे अगर वो number perfect square number है तो 3 से divide करने पर हमेशा उसका जो reminder है वो 1 या 0 ही आएगा result is true for all square numbers if we divide a number by 3 and get a reminder 2 अगर हम एक number को 3 से divide करने हैं और reminder जो है हमको 2 मिल रहा है 1 या 0 नहीं मिल रहा है हमको reminder मिल रहा है 2 then the number is not a perfect square number तो वो number कभी भी perfect square number नहीं होगा जिसे 25 ए 144 इसका 3 से divide कर रहे है 39 ए 3 से divide कर रहे है तो हमको reminder 1, 0, 0 जो भी मिल रहा है तो वो number हमेशा reminder जिसमें भी 1 और 0 आएगा 3 से divide करने पर वो number perfect square होगा और जिसका reminder 2 आ रहा है तो वो number perfect square number नहीं होगा property number 7 if n is a perfect square अगर कोई number है n n कोई भी number हो सकता है 2, 3, 4, 5, 6 then 2n can never be a perfect square तो उसका अगर हम multiply करेंगे 2 से अगर इसको हम double करेंगे 2n वो कभी भी perfect square number नहीं होगा for example 4 is a perfect square because 2 into 2 one pair of similar number of multiplication तो 4 is a perfect square number अगर हम यहापर 2n यहापर n को हम 4 मान रहे हैं तो अगर हम 2n लेते 2 into 4 is not perfect square 2 into 2 4 one pair यहापर बन जाएका पर यहापर कोई भी pair नहीं है इस 2 के साथ तो 2488 is not a perfect square number तो यह तो हमने कुछ important properties देखी square और number की अब हम किसी भी number का square find करने के लिए 2 methods देखेंगे तो अभी मैं इस lecture में सिर्फ आपको square number और square number कैसे find करते हैं वो बता रही हूँ मेरे next video में हम इसी first chapter के square root के बारे में मैं आपको बताऊंगी तो सबसे पहले मैं आपको square number कैसे find करते हैं इसकी कुछ methods पताती हूँ दो methods है इसकी तो first method है alternate method of squaring numbers इसे हम column method भी कहते हैं यह एक old Indian method है अगर कोई भी number छोटे digit का है find the square of 2 और 3 digit number quickly अगर आपको कोई 2 और maximum 3 digit का कोई number है 2 या 3 digit का ही number है छोटा number है और आपको quickly जल्दी से उसका आपको square find करना है कि उस number का square क्या है without actual multiplication बिना multiply की आपको फटाफट निकालना है कि उसका square होगा उस number का तो हम इसके लिए use करेंगी identity आप सबको पता है इस identity के बारे में पिछली classes में आप पढ़ चुके हैं a plus b का whole square equal to a square plus 2ab plus b square तो square whole square of a plus b के formula से हम यह किसी भी number का square हम find कर सकते हैं तो मैंने यह example लिया है a b equal to 86 हम 86 का square find out करेंगे इस identity के through तो यहां पर जो a होगा वो हमारा होगा 8 और b जो होगा वो होगा 6 तो यहां पर हम तीन column बनाएंगे first column बनेगा a square के लिए second column बनेगा 2ab के लिए and third column बनेगा b square के लिए तो सबसे पहले हम column first में हम लिखेंगे a square and column second में हम लिखेंगे 2 a into b and third column में हम लिखेंगे b square अब a के place पर हम 8 पुट करेंगे और b के place पर हम 6 a square means 8 square 2 multiplied by a means 8 b means 6 and b square means 6 square अब हम इसका multiply करेंगे तो 8 square 8 8s आ 64 8 into 8 करेंगे 2 बर multiply करेंगे 8 8s आ 64 2 8s आ 16 and 16 6s आ 16 multiply by 6 96 and 6 square 6 6 times 2 times 6 into 6 36 अब हम third column से start करेंगे b square से column third में अगर two digits है तो हम first digit पर unit digit पर हम underline करेंगे और जो tense digit है उसको हम आगे के number में column second में हम उसको add कर देंगे और अगर नहीं है तो हम second column से start करेंगे और उसके unit digit पर underline करेंगे और उसका जो tense digit हों का उसको आगे की column में हम add कर देंगे तो यहां पर आया answer 90 9 add करने पर अब इसको add करने पर जो भी number हमें मिला है उसमें हम इसके again वापस से हम unit place पर हम underline करेंगे और जो इसका tense digit है उसको फिर से हम आगे की column में first column में add कर देंगे और 64 और 9 को हम plus करेंगे तो आएगा 73 तो अब यहां पर last number है तो हम इन दोनों number पर underline करेंगे तो हमने लिया था number 86 86 का जो square होगा वो होगा हम number लिखना स्टार्ट करेंगे जिसे भी हमने अंडर्लाइंग करेंगे 7 3 9 6 तो square of 86 is 7396 तो without actual multiplication 86 into 86 हमने using this identity whole square of a plus b इस identity से हमने यह दो डिजट का number का square easily find out कर लिया और अब मैं आपको एक question दे रही हूँ आपको अगर यह समझ में आया है तो आप बहुत ही जल्दी से इसे solve कर लेंगे तो आप मुझे बताएंगे कि आप 65 का square आप कैसे find करेंगे using this identity whole square of a plus b is equal to a square plus 2ab plus b square यह alternate method है इसे हम column method भी कहते हैं इस method के थुरू आप मुझे यह 65 का square का जो answer है वो क्या होगा आप मुझे comment box में लिख कर जरूर बताएंगे अब हम second method देखेंगे second method का नाम है diagonal method as the number of digits increases अगर हमने देखा था अगर two या three digits के number हैं तो हम quickly हम इस column method से identity का use करके हम फटाफट उस number का square find out कर सकते हैं अगर number of digits increase हो रहे बढ़ रहे हैं तो हम इस method के थुरू without actual multiplication हम diagonal method के थुरू उस number का square find out कर सकते हैं यह भी old Indian method है मैं यहाँ पर आपको पहले दो डिजिट का number लेती हूँ 25 इसका square आपको find out करके प्रता देऊ के diagonal method में किस तरह से हम number का square find करते हैं तो सबसे पहले यह two digit है तो हम पहले four blocks बनाएंगे पहले एक square बनाएंगे और उस square में हम बनाएंगे four blocks यह two five यहाँ लिखेंगे 25 करने का find out करना को यहाँ पर two और यहाँ पर five और हर block का हम इस तरह से divide करेंगे यहाँ पर divide किया यहाँ दिवाइड किया और फिर हमने इसे यहाँ ऐसे divide किया तो अब हम simple है बहुत ध्यान से देखिए सबसे पहले हम two का two-test से multiply करेंगे तो जो भी multiply यहाँ वो उसके block में आएगा तो two two is a four four is unit digit number और इसके आगे zero is tenth digit number तो two two is a four तो four हम कहां लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे four और यहाँ पर हम लिखेंगे zero ठीक है उसके बाद हमने two toざ four रिखा है four यहाँ आएगा और जीर यहाँ आएगा उसके बाद हम two का multiply यहाँ पर नुरू का multiply यहाँ पर five का यहां जिकाँ इसके करां यहाँ पर यहाँ भी start कर सकते हो या kisses विखेंगे यहाँ पर qt 0 यहाँ जाएगा यहाँ पर qt a 0 10 एक तो qt- bandidan फिर यहाँ पर qt a 10 ऐगेञें तो यहाँ पर qt o fag is 10 पर फिर 57 विज्व पक्रशिव 2 x 5 यहाँ पर फिर 25 वेन और पर फोलिकेंगे फिर्स्ट लाइन के से जो ब्रेक हो रहा है, यहां पे सिर्फ जीरो है, तो यह मैं यहां पे जीरो सेपरेटली लिखूंगी, फिर आप देखें यह लाइन और यह लाइन के बीच में, इस लाइन के बीच में जो भी नंबर्स आ रहे हैं, हम उसको लिखेंगे, वन, एड करते जाएंगे, फोर प्लस वन, अब हमने पहले यह लिखा, फिर यह वाला लिखा, फिर आप हम इसके नीचे वाला जो यह लाइन है, इसके बीच के नंबर्स लिखेंगे, अलग से, जीरो प्लस टू, प्लस जीरो, यह भी हो गया कंप्लीट, और लास्ट में यह सिंगल, फाइ प्लस वन, 6, 2, and 5, the number is 625, that means square of 25 is 625, without actual multiplication 25 into 25, हमने यह diagonal method से इसका, इस number का हमने square find out कर लिया, और अब मैं एक और example के through, आपको यह diagonal method समझाती हूँ, और यह मैंने अभी 3-digit के number लिया है, 2-digit के लिए, यह इधर से 2-blocks, इधर से 2-blocks लिए थे, total 4-blocks लिए थे, अब 3-digit के लिए हम बनाएंगे, 3-digit के लिए 1, यहां से 3-column बनेंगे, और इधर से 3-row बनेगी, 1-2-3, 3-columns and 3-rows, और similarly हम इसको फिर वापस से diagonally हम हर एक block को break करेंगे, सबसे पहले हम यह लिक लेंगे, 4-8-6, 486 का हम square find कर रहे हैं, यहां पर भी 4-8-6, इस तरह diagonally हम इसको divide करेंगे, हर एक block को इसको किया, इसी तरह से आगे continue इसको किया, similarly इधर divide किया, फिर इधर divide किया and फिर इधर divide किया, इसको यहां से start किया, यहां divide किया, यहां divide किया and यहां divide किया, और same वही हम multiply करेंगे, 4-4-z, सबसे पहले 4 का 4 से होगा, 4-4-z 16, यहां पर हम लिकिंगे 16, फिर 4 forza किया अब 8 forza करेंगे 8 forza 32 फिर 6 forza 24 अब यह हमने इधर multiply किया फिर इसका किया फिर इसका 4 से किया अब हम यहां पर 4 का 8 से फिर 8 का 8 से और 6 का 8 से हम इस तरह से करते जाएंगे 4 za 32 8 za 64 8 za 64 और 6 za 48 इसी तरह से अब हम 4 का 6 से 8 का 6 से और 6 का 6 से करेंगे तो 4 za 24 इसी तरह से हम सबका अब हम उसी तरह से हम सबका एडिशन करेंगे एक लाइन का तो 1 इस त्राइंगल में सबसे पहले हम 1 से स्टार्ट करेंगे तो हमने यहां पर लिखा 1 फिर हम इस लाइन के नंबर्स को एड़ करेंगे इस लाइन के नंबर्स को इन दो लाइन के बीच में जो भी नंबर्स आरे इसको एड़ कर लेंगे तो तो 6 प्लस 3 9 9 प्लस 3 12 उसी तरह से अब हम यह वाली और यह वाली लाइन के नंबरों को एड़ करेंगे यह लाइन का नंबर और यह लाइन के नंबर्स तो 2 प्लस 2 4 4 प्लस 6 10 10 प्लस 2 12 12 प्लस 2 14 यह थर्ड लाइन का हमने किया अब हम यह वाली लाइन का नंबर आड़ करेंगे यह और यह लाइन के नंबर्स को यहां पे लाइन से हम आड़ करेंगे तो 4 प्लस 4 8 4 प्लस 4 8 8 प्लस 8 16 16 प्लस 4 20 उसी तरह साब हम यह वाले नंबर्स को एड़ करेंगे इस लाइन के नंबर्स को 8 3 और 8 को तो 8 प्लस 8 16 16 प्लस 3 19 यह लाइन के भी नंबर्स एड़ हो गए और लास्ट में ही जो बचा यहां पे 6 अब फर्स्ट वाले में हमको सिंगल सिंगल डिजिट ही मिले थे एड़ करने पे तो हमने कोई भी नंबर को हमने केरी फॉरवड नहीं किया था अब यहां पे टू डि एड़ करेंगे और 10 डिजिट के नंबर को आगी हम अड़ करते जाएंगे एड़ किया 21 अगें 1 यृणि डिजिट के नंबर को अंडोलाइं करेंगे हमने कर देंगे 2 foi cm ac criticism fowals अंसर रहें 13 two घो भी नमबर हमने add किया है स्क्यार्सथार कर रहे थे जो भी नमबर हमने add करते गए है घो भी एक हमने add कर गए तो भी नमबर लिखते जाएंगे lENT से यहाँ पिर answer last two है इसको भी underline करेंगे तो 2, 3, 6, 1, 9 and 6 अपने देखा कि हमने स्रिफ diagonal method से कितने fast बिना actual multiplication के 486 x 486 बिना इस तरह से multiply कि हमने directly इस number का square find किया है तो इसका जो square आया है वो आया है 2,36,196 तो यह first method है square find करने की alternate method, column method and second method है diagonal method और उमीदे कि आपको यह दोनों methods बहुत अच्छे से समझ में आ गही होगी आपको और कुछ इसमें जानना है पूछना है तब comment box में पूछ सकते हैं और मैंने आपको column method के लिए एक question दिया है 65 का square जिसे आप column method से solve करना है और आपको मैं एक question देती हूँ diagonal method के लिए आपको एक simple सक मैं question देती हूँ 96 इस नंबर का 96 इस नंबर का आप square find करेंगे diagonal method से और इसी तरह से आप 325 का square आप find करेंगे three digits का number है diagonal method से आप three digits से ज्यादा number का भी कोई ज्यादा number है उसको भी आप diagonal method से आप उस number का square find कर सकते हैं तो यह तो हमने आहँ घल यहां तग की लेक्चे मरे हमने square number के बारे में देखा कैसे किसी नंबर का square find करते हैं square numbers किहां होते हैं और मेरा जो action video रहेगा इसमें में आपको square root किर्ए ह करने के लिए method उसके बारे में बताऊंगा और आपको ये मेरा lecture अगर आपको पसंद आया है तो आप subscribe जरूर करिए ताकि आप next video मिस ना करें और जो मैंने आपको square number के लिए जो properties अभी आपको मैंने बताय थी उसका भी मैं pick आपको भी देती हूँ इस वीडियो के end में तो आप उसको आप instant shot ले लीजिए आपको जरूरत है तो और वीडियो का आप like share जरूर करिए आपको पसंद आया है और subscribe करना ना भूलिए तो मिलते हैं next lecture के लिए हम next video में good day tech care आपको एिये आपको उक्षर के quiere देती हुआ